जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता के मंदिर में शनिवार के दिन ये तीन चीज़ ज़रूर चढ़ाएं। इस मंत्र का जाप 21 बार करके माता आपके शरीर में अपने आप बैठ जाएगी। जी हाँ भक्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये उन लोगों के लिए है जो माता काली को सवारी रूप में बुलाना चाहते हैं अपने शरीर में। ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है, क्योंकि जब माता आपके शरीर में बैठ जाएगी तभी तो वो सवारी रूप में खेलेगी। जब तक माता आपके शरीर में नहीं बैठेगी तब तक माता आपके शरीर में खेलेगी भी नहीं। तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने जा रही हूँ जो आपको जल्दी से किसी ने नहीं बताया होगा और आप पहली बार ही Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे देख रहे होंगे कि माता को अपने शरीर में कैसे बैठाना पड़ता है। आज मैं आपको सीधा सीधा एक छोटा सा उपाय बताने जा रही हूँ जो आपको कहीं नहीं करना, काली माता के मंदिर में शनिवार के दिन और एक बार करना है। तीन चीज़ आपको चढ़ानी है जो जो मैं वीडियो में बताऊंगी। एक साथ मैं आपको मंत्र बताऊंगी, जो मंत्र आपको 21 बार बोलना है। 21 बार इस मंत्र को बोलना है और उसके बाद आप अपने आप चमत्कार देखना कि माता काली आपके शरीर में कैसे बैठेगी। जब शरीर में माता बैठ जाएगी तो आपको कैसे पता चलेगा वो भी मैं आपको वीडियो में ही बन बताऊंगी। आपको क्या करना है, वीडियो को देखना है लास्ट तक। अगर आप इसे लास्ट तक देखते हैं तभी आपकी समझ में आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखते हैं तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना। बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। तो अधिकतर करके काली माता के जितने भी भक्त हैं जो माता को शरीर में बुलाना चाहते हैं वो नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे, क्योंकि ये वीडियो भी उन्हीं भक्तों के लिए होने वाली है। तो देखिए, शनिवार के दिन, ठीक है, आपके आसपास के एरिए में जो भी माता काली का मंदिर हो वहाँ जाके आप इस कार्य को कर सकते हैं। चाहे वो सिद्धपीठ हो, चाहे फिर वैसी नॉर्मल मंदिर हो जैसे होते हैं, कैसा भी हो, आपको बस मंदिर में ये तीन चीज़ें चढ़ानी है और एक मंत्र जो बताऊंगी वो आपको अपने घर पर बैठ के उसका जाप करना है, ठीक है। तो तीन चीज़ में पहली चीज़ में आपको लेना है सूखा गोला, ठीक है। दूसरी चीज़ में आपको मीठा पान लेना है और तीसरी चीज़ में आपको माता का श्रृंगार लेना है, ठीक है जी। तीन चीज़ें हैं जो जो मैंने बता दी हैं और इन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है। श्रृंगार में आपको ओरिजिनल सामान लेना है, लोकल वाला नहीं लेना। चाहे आप पाँच चीज़ लो, चाहे सात लो, ग्यारह लो, सोलह लो, जितना श्रृंगार में आप चीज़ लेना चाहते हो अपने बजट के हिसाब से, आप उस हिसाब से अपनी श्रद्धा से उतना ले लो, ठीक है। और ये क्या करना है, मंदिर में जाके सीधा माता को सबसे पहले श्रृंगार चढ़ाना, श्रृंगार के बाद माता को सूखे गोले की भेंट देना और उनके मुंह में अपने हाथ से पान खिलाना। माता के मुंह पे पान लगा के रखना कम से कम दो तीन मिनट और माता को बोलना, हे माता ये बीड़ा अपना मंजूर करो, ठीक है। ये करने के बाद मंदिर से दर्शन वर्शन करके आपको डायरेक्ट अपने घर आ जाना है। घर आने के बाद आपको जो मैं मंत्र बता रही हूँ इसको ध्यान से सुनो। मंत्र है ओम नमो नमो महाकाली, दोनों हाथ बजाए ताली, जहाँ जाए वज्र की थाली, वहाँ न आए दुश्मन हाली। दुहाई तुझे गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे बाबा वीर हनुमान की, ठीक है। ये सिंपल सा मंत्र है जो कि कितना आसान है और मैंने आपको बता दिया। आप इस मंत्र को लिख लो, लिख के इसे अच्छे से याद कर लो। अच्छे से याद करने के बाद जब ये आपको बिन देखे ही आप इसे बोल पाओ तब जाके इस कार्य को चुपचाप से कर लेना। और घर आने के बाद मंदिर से इस मंत्र को आपको जपना है इक्कीस बार, ठीक है। इक्कीस बार जब इस मंत्र को जपोगे, दो अगरबत्ती या फिर छोटा सा दिया अपने पास में जला के नीचे धरती पे आसन बिछा के तब आप इस मंत्र को जपना। उसके बाद आप लोग देखना जब माता आपके शरीर में बैठ जाएगी तो आपको पूजा पाठ के समय ऐसा महसूस होए करेगा जैसे आपके आसपास कोई है, पीछे कोई खड़ा है, कोई आपको देख रहा है, कोई आपसे बात करने की कोशिश कर रहा है। रात को सोओगे, सोते समय आपको झटके लगेंगे और झटके लगेंगे ऐसे लगेगा कि आपके साथ कोई लेटा है। इस तरह की चीज़ें आपके साथ तब होएगी जब शक्ति आपके शरीर में बैठ जाएगी और ये हर लोगों के साथ होती है जिनके शरीर में शक्ति बैठी होती है। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में भी आ ही गया होगा। अगर नहीं भी आया है तो आप नीचे कमेंट करके भी मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामनाएं पूरी करें।